सभी का welcome है Y T your English tutor पे। मैं हूं आपका होस्ट अमन बहल। आज सुबह के सेकंड Editorial को डिस्कस करने वाले हैं। Immigration Conundrum इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है कैसे अमेरिका में एक इमिग्रेशन क्राइसिस आ गया है, लोग भर भर के अमेरिका में आ रहे हैं, इलीगल है ना, बिना किसी डॉक्यूमेंट के इलीगली आ रहे हैं। अब शुरू करना है उसी अंदाज में जिसमें ग्रामर और वोकेबलरी साथ में लेकर के आप चलते हैं लाइक टॉपर्स। आज के आर्टिकल का क्विज मैं आपको पहले दिखा दूं। मैं सभी को एनकरेज करूंगा आप इसको अटेम्प्ट करें, कमेंट सेक्शन में चारों क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें, तीनों को। अब इनका सॉल्यूशन आपको मैं लाइव करवाऊंगा वीडियो के लास्ट में, सब कुछ सिखा देने के बाद, ठीक है। चलिए शुरू करें, आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है Immigration Conundrum, ये नया वर्ड होगा आपके लिए कॉनन्ड्रम। इसका मतलब होता है पजल, एनिग्मा, मिस्ट्री, एक ऐसी पहेली जिसका कोई हल ना हो। और इमिग्रेशन का मतलब होता है प्रवास, आप एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाते हैं बसने के लिए, that process is called immigration. तो कह रहे हैं प्रवास से रिलेटेड एक ऐसी पहेली आ गई है अमेरिका के सामने जिसका हल उसको सूझ नहीं रहा है। अब बात किसकी हो रही है? बात हो रही है on diversity, migration and the American dream. कह रहे हैं हम बात कर रहे हैं इन तीनों चीज़ों की। देखो डाइवर्सिटी का मतलब है विविधता, वैरायटी, अलग अलग टाइप के लोग जो अमेरिका में आके बसना चाहते हैं। माइग्रेशन मैंने आपको बता दिया, इमिग्रेशन का सिनोनिम है एक जगह से दूसरी जगह पे जाना। और अमेरिकन ड्रीम का मतलब है हर दुनिया का वो आदमी जो अमेरिका में बसना चाहता है उसका एक सपना होता है कि मैं अमेरिका में रहूं, वहाँ के लोगों की तरह मेरा लाइफस्टाइल हो और उतनी ही अपॉर्चुनिटीज़ मुझे भी मिले, है ना, जैसे अमेरिकन्स को मिलती हैं। तो इसको कहते हैं अमेरिकन ड्रीम। कह रहे हैं इन तीनों चीज़ों के चक्कर में अमेरिका फंस गया है एक Immigration Conundrum में। अब इसके टाइटल पैराग्राफ से देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। आज की वोकैब थोड़ी सी हैवी है, है ना, ध्यान देना। और उससे पहले वीडियो को एक लाइक और एक शेयर देना अच्छे बच्चे की तरह। कह रहे हैं the American dream is struggling to remain a vision premised on diversity and migration. कह रहे जो अमेरिकन ड्रीम है ना, जो सपना होता है लोगों का अमेरिका में बसने का, वो सपना स्ट्रगल कर रहा है, जूझ रहा है आज की डेट में। और किससे? एक ऐसी विजन से बने रहने में, एक ऐसी विजन को, विजन होता है आपका नज़रिया, रिमेन मतलब बने रहना। तो ये ड्रीम जो है बड़ा स्ट्रगल कर रहा है बने रहने को, एक ऐसा विजन, एक ऐसा नज़रिया जो कि प्रीमाइज्ड ऑन होता है, बेस्ड ऑन होता है, आधारित होता है डाइवर्सिटी पे और माइग्रेशन पे, बाहर से लोगों के आने पे और अलग-अलग टाइप के लोगों पे। तो आज तक अमेरिकन ड्रीम यही था, हर कंट्री से कुछ आदमी अमेरिका में जाएंगे, वहाँ का वीज़ा लेंगे, वहाँ की ज़िंदगी को जिएंगे। लेकिन अब अमेरिकन ड्रीम बदल गया है, वहाँ के लोग चाहते ही नहीं है कि हम वहाँ से यहाँ से वहाँ पे जाएं। समझ गए ना, इस तरीके से समझे।
देखने वाली चीज़, अमेरिकन ड्रीम सब्जेक्ट है, इज स्ट्रगलिंग आपकी वर्ब है, प्रीमाइस्ड ऑन इसका मतलब होता है बेस्ड ऑन, है ना, दोनों एक ही बात है, एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। चलिए शुरू करने वाले हैं एक समरी के साथ। समरी ये है कि देखो, जो बाइडन से पहले डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकन ड्रीम को बहुत हद तक ख़त्म कर दिया था। उनका कहना था कि बाहर से लोग हमारे देश में ना आएँ, लेकिन जो बाइडन ने आते ही उनकी पॉलिसीज़ को रिवर्स करने की कोशिश की। जो जो डोनाल्ड ट्रंप करके गए थे उन सब चीज़ों को इन्होंने पलटने की कोशिश की। अब इस पलटने की कोशिश में इन्होंने एक ऐसा कानून बना दिया या बना बैठे जिसकी वजह से इनके बॉर्डर्स पे बाढ़ आ गई है बच्चों की। बच्चे कौन से? अंडर 18। अब अमेरिका का कानून ये कहता है कि 18 साल से कम का कोई बच्चा अगर अमेरिका में पाया जाए बॉर्डर पे या सरहद पे, तो आप उसको अंदर ले सकते हैं और वीज़ा दे सकते हैं, है ना। खास करके डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की सरकार होती है तब ऐसा होता है। अब इन बच्चों को पता लग गया और ये भाग के भाग के आ रहे हैं आसपास की कंट्रीज से और बाढ़ आ गई है बॉर्डर पे। इतनी बाढ़ आ गई कि अमेरिका संभाल नहीं पा रहा है, इन बच्चों का क्या करे। अब इसी से डील विद करता है हमारा आर्टिकल, क्या इसका सोल्यूशन होने वाला है, समझ गए ना। आज की टोन है अ कंसर्न्ड। समरी को कोशिश करें अब लिखने की, कमेंट सेक्शन में डालेंगे तो आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी होंगी, है ना। शुरू करते हैं। कह रहा it is unlikely that President Joe Biden ever imagined that it would be a cakewalk to undo some of the most damaging policies implemented by his predecessor Donald Trump. But even he might not have anticipated how quickly the thorny issue of immigration reform could spiral into a full-blown crisis. लंबा सेंटेंस है, बहुत सिंपल है। कह रहा इट इज़ अनलाइकली, ये बड़ा ही मुश्किल है, ये बड़ा ही संभावित नहीं है, है ना, अनलाइकली है। दैट वो ये कि जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है अमेरिका का, उसने कभी भी ऐसा सोचा होगा, और क्या सोचा होगा, इमेजिन क्या किया होगा कभी भी, दैट वो ये कि ये बड़ा ही आसान काम होगा, केक वॉक होगा, इजी थिंग होगी कि हम अनडू कर दें, हम फिर से पुरानी स्टेट में ले आएँ, और किसको, कुछ एक ऐसी सबसे ज़्यादा डैमेजिंग पॉलिसीज़ को, सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाले नियमों को जिनको इम्प्लीमेंट किया गया था उसके प्रेडिसेसर के द्वारा, उसके पूर्वज के द्वारा, उससे पहले आने वाले डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा। कह रहा है ये बहुत ही अनलाइकली है कि प्रेसिडेंट ने कभी भी ये सोचा होगा कि मैं ट्रंप की गंदी नीतियों को, डैमेजिंग पॉलिसीज़ को बड़ी आसानी से चेंज कर दूंगा, पुरानी अवस्था में ले आऊँगा, है ना। ऐसा इन्होंने कभी भी नहीं सोचा होगा। कह रहे लेकिन फिर भी उन्होंने ये कभी नहीं सोचा होगा, he might not have anticipated, ऐसा कभी भी उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, एंटिसिपेट नहीं किया होगा कि हाउ क्विकली, कैसे इतना जल्दी जो ये थॉर्नी इशू है, जो ये कंट्रोवर्शियल मुद्दा है, प्रॉब्लमेटिक मुद्दा है, और किसका, इमिग्रेशन रिफॉर्म का, प्रवास को लेकर के सुधारों का, कह रहा है कैसे ये मुद्दा या क्वेश्चन ये स्पाइरल इंटू कर सकता है, बड़ा आकार ले सकता है, साइज ले सकता है, और किसका, एक फुल ब्लोन क्राइसिस का, अपने आप में एक पूरे मैच्योर तूफान का।
समझे, ऐसा बना सेंटेंस। कह रहे कभी भी जो बाइडन ने ये सोचा नहीं था कि मैं इजीली सब ट्रंप की पॉलिसीज़ को हटा दूंगा, लेकिन उसने ऐसा भी नहीं सोचा था, अगर इजीली नहीं करूंगा ना तो उसने ऐसा भी नहीं सोचा था कि मैं एक मुद्दे को जिसमें रिफॉर्म लाने की कोशिश करूं और वो एक क्राइसिस में बदल जाए, अपने आप में एक तूफान बन जाए। अब देखने वाली चीज़ें सेंटेंस के अंदर देखो, इट की वर्ब है इज, जो बाइडन की इमेजिन्ड, इट की अगेन वुड बी, ही की माइट नॉट हैव एंटिसिपेटेड और क्वेश्चन की could not could spiral into. अगर ये पांच सब्जेक्ट वर्ब के पेयर आपने नहीं पकड़े तो आपका पढ़ना खराब है, बेकार है, है ना। आप अगर सब्जेक्ट और वर्ब को मैच नहीं कर पाते हो तो आपको समझ में नहीं आएगा सेंटेंस में हुआ क्या है। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है, सब्जेक्ट वर्ब को मैच करें। अ, अब मैं वर्ड्स बता देता हूँ और साथ में बताऊंगा एक ग्रामर कॉन्सेप्ट। केक वॉक क्या होता है? एक ईजी थिंग। जैसे आपने सारा सिलेबस तैयार किया हुआ है एसएससी का, बैंक का, अब आप पेपर देने जाते हो और हर पेपर पास हो जाता है। तो each, each examination you take is a cake walk for you. आपके लिए एक ईजी सी थिंग है ना, आसानी से करने वाला काम। अंडू का मतलब है डू का बिल्कुल उल्टा। डोनाल्ड ट्रंप कुछ करके गया, डो-, बा-, जो बाइडन उसका बिल्कुल उल्टा करेगा, उस किए हुए पे पानी फेरेगा। थोर्नी मतलब जिसमें कांटे लगे हों, थॉर्न मतलब कांटा, तो थोर्नी मतलब कांटों भरा, प्रॉब्लमेटिक या ट्रबलसम। स्पाइरल इंटू का मतलब होता है आकार ले लेना बड़ा, किसी चीज़ का बड़ा आकार हो जाना, है ना। To take the huge shape of something. इसका एक सिनो-, इसका एक सिनोनिम है स्नो बॉल इंटू। समझे मेरी बात को? छोटी सी चीज़ थी और बड़ा तूल पकड़ गई, उसको अपने इंग्लिश में बोलते हैं स्पाइरल इंटू होना, है ना, बड़ा आकार लेना। फुल ब्लोन होता है अपने आप में कंप्लीट, फुल फ्लेज्ड, छोटा मोटा क्राइसिस नहीं, अपने आप में बड़े स्केल का फुल ब्लोन या फुल फ्लेज्ड क्राइसिस। अब जो मैं आपसे कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहा हूँ, अगर ध्यान से समझोगे तो एक बार में आ जाएगा, नहीं तो ज़िंदगी भर नहीं आएगा। मोस्ट है ना, मोस्ट, उससे पहले द आएगा भी और नहीं भी आएगा। आपको सेंटेंस को करना है ब्रेक और समझना है कब लगाना है और कब नहीं लगाना चाहिए, ठीक है। अगर मोस्ट के बाद एडजेक्टिव पढ़ा हो और मीनिंग चाहिए हो सुपरलेटिव डिग्री का, the most beautiful, the most ऐसा, द मोस्ट वैसा, समझ गए ना। अगर एडजेक्टिव पढ़ा हो और सुपरलेटिव डिग्री बनानी हो एडजेक्टिव की, तब तो द लगा दो। और अगर मोस्ट के बाद में नाउन पढ़ा हो और मीनिंग आ रहा हो ज़्यादातर का, मोस्ट पीपल ज़्यादातर लोग, मोस्ट स्टूडेंट ज़्यादातर जो है स्टूडेंट्स, मोस्ट गर्ल्स मतलब ज़्यादातर लड़कियां, अगर ऐसा मीनिंग आ रहा हो मोस्ट के बाद नाउन पढ़ाओ तो आप मोस्ट से पहले द को ना लगाएं। सिंपल सा है कॉन्सेप्ट। अब इसको अप्लाई करेंगे दोनों सेंटेंसेस पे, पहले आप खुद भी कर लेना। द मोस्ट या most difficult subject to deal with is mathematics for the most या द मोस्ट पीपल। सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट सब्जेक्ट निपटने के लिए मैथमेटिक्स ही है ज़्यादातर लोगों के लिए। अब पहले यहाँ देखो डिफिकल्ट क्या है, डिफिकल्ट एक एडजेक्टिव है। हम यहाँ पे बनाना चाह रहे हैं इस डिफिकल्ट की सुपरलेटिव डिग्री, सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट, समझे ना। पहला वाला केस आ गया। सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट के लिए आप मोस्ट नहीं, आप लगाएंगे द मोस्ट। क्या लगाओगे?
द मोस्ट, ठीक है, इसको निकाल देता हूं। तो the most subject to deal with is mathematics. अब किसके लिए? ज़्यादातर लोगों के लिए, सबसे ज़्यादा लोगों के लिए नहीं। पीपल एक नाउन है, सेकंड वाला केस पड़ेगा तो सेकंड वाला केस पड़ेगा तो यहाँ से द को निकाल दो, फॉर मोस्ट पीपल। वैसे ही cancellation of exam of the exam was the most या most disappointing for the most या मोस्ट स्टूडेंट्स। जो एग्जाम का कैंसिलेशन था सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग था, निराशाजनक था ज़्यादातर स्टूडेंट्स के लिए। अब देखो ज़्यादातर की बात हो रही है तो द मोस्ट का कोई काम नहीं है, यहाँ पे मोस्ट स्टूडेंट्स आएगा, द को निकाल देना इधर वाले को भी, मोस्ट स्टूडेंट्स। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग, सबसे ज़्यादा, तो यहाँ पे जरूरत है द मोस्ट की, तो the most disappointing. Simple concept है ना। चलो अब यहाँ पे क्या हुआ हुआ है, द मोस्ट डैमेजिंग, डैमेजिंग एक एडजेक्टिव है, चोट मारने वाला कहलाता है डैमेजिंग, तो द मोस्ट डैमेजिंग हमने लिखा है। आपको डेवलप करनी है अंडरस्टैंडिंग, एक बार डेवलप हो गई उसके बाद टाइम नहीं लगा करेगा किसी भी क्वेश्चन पे, है ना। कह रहा है in recent weeks an unprecedented surge of unaccompanied minors at US southern border has pushed the need for comprehensive reform front and centre. कह रहा है हाल के कुछ हफ्तों में एक सर्ज आया है, और कैसा? अनप्रेसिडेंटेड। सर्ज का मतलब है उछाल, सडन इंक्रीज, बढ़त, और अनप्रेसिडेंटेड का मतलब है अभूतपूर्व, आज तक जिसका कोई प्रेसिडेंट या मिसाल ना हो। तो कह रहा है एक ऐसा उछाल या सर्ज आया है जो अनप्रेसिडेंटेड है, और किसका? माइनर्स का, बच्चों का, अठारह से कम साल के लड़के या लड़कियों का। और कौन है जो अनअकॉम्पनीड है, जिनके माँ बाप उनके साथ में नहीं है, अकेले घूम रहे हैं बॉर्डर पे, और कहाँ पे? अमेरिका के सदर्न बॉर्डर पे, दक्षिणी जो है सीमा पे। कह रहे ये जो सर्ज आया है ना इस टाइप का, इसने पुश कर दिया है इस नीड को, जरूरत को, जो है एक रिफॉर्म की, एक सुधार की, कॉम्प्रिहेंसिव हो, अपने आप में बहुत बड़ा हो, और कैसा हो? Front and centre. Front and centre का मतलब है इन अ प्रोमिनेंट फैशन या वे, एक इंपॉर्टेंट वे में या एक इंपॉर्टेंट पोजीशन के अंदर। सेंटेंस में समझा देता हूँ, थोड़ा टेढ़ा सा लिखा हुआ है, फिर से समझ लो। हाल ही के कुछ हफ्तों में जो उछाल आया है अकेले घूम रहे बच्चों का यूएस की दक्षिणी सीमा पे, उसने दबाव दे दिया है उस ज़रूरत पे कि रिफॉर्म लाया जाए, कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म लाया जाए, और कहाँ लाया जाए? फ्रंट एंड सेंटर में लाया जाए, एक प्रोमिनेंट वे में, एक प्रोमिनेंट फैशन में या एक प्रोमिनेंट पोजीशन में लाया जाए। समझ गए ना। अब इस फ्रंट एंड सेंटर को समझ लो, एक फ्रेज होता है, इसका मतलब क्या होता है मैंने आपको बता दिया। इसको यूज ऐसे करते हैं, the issue of high inflation stands front and centre in upcoming elections. जो इश्यू है बढ़ती हुई महंगाई का, वो खड़ा है बिल्कुल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन में या एकदम इंपॉर्टेंट वे में, और किसमें? आने वाले इलेक्शंस में। समझ गए ना। फ्रंट एंड सेंटर का मतलब यही होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन पे। Her performance was front and centre during the presentation. उसकी परफॉर्मेंस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन पे थी पूरी प्रेजेंटेशन के दौरान, सबसे अच्छी परफॉर्मेंस उसी की थी, है ना, फ्रंट एंड सेंटर। तो ऐसे आप इंपॉर्टेंट पोजीशन के लिए इस फ्रेज को यूज करें। बढ़े आगे।
कह रहा है the spike in their numbers in US custody over 4000 according to reports is already wearing federal resources thin. कह रहे जो सडन स्पाइक आया है, जो सर्ज आया है, अचानक से बढ़त आई है उनके नंबर्स में, उनके आंकड़ों में, इन बच्चों के जो कि यूएस की कस्टडी में है, लगभग 4000 हैं रिपोर्ट्स के हिसाब से। कह रहा है ये जो स्पाइक है ना, ये पहले से ही वेयर कर रहा है, पहले से ही खपा रहा है अमेरिका के फेडरल रिसोर्सेज को, उनके नेशनल संसाधनों को। 4000 बच्चों को रोज़ खाना खिलाना दिन में 3 टाइम है ना, तो कैसे ये खिला पाएंगे इतने लोगों को हर रोज़ खिलाना, और इलीगल लोग हैं, तो रिसोर्सेज इनके कम होते जा रहे हैं अमेरिका के फेडरल रिसोर्सेज। अब देखो इस सेंटेंस में जो आप फ्रेज देख रहे हो वेयर समथिंग थिन, इसका क्या मतलब होता है। देखिए आप वेयर का मतलब होता है किसी चीज़ को पहनना, और वेयर का मतलब होता है किसी चीज़ को घिसाना। अगर आप कोई पैंट, कोई जीन्स, कोई टी शर्ट, कोई स्वेटर रोज़ पहनते हैं तो वो घिसता भी है, है ना। तो वहीं से हमने वेयर नाम का वर्ड निकाला हुआ है, किसी चीज़ का घिसना। अब वेयर समथिंग थिन का मतलब क्या है, किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा घिस जाना या किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा घिसा देना, समझ गए ना। बहुत स्वेटर पहनते हो एक ही रोज़ रोज़, तो वो आप उसको वेयर, वेयर थिन कर रहे हो, वो स्वेटर को आप बहुत घिसा रहे हो, है ना। टू मेक या become less effective owing to its over use, ज़्यादा यूज से किसी चीज़ का इफेक्ट, इफेक्ट जो है कम हो जाना। जैसे his jeans have worn thin at the knees, उसकी जीन्स जो है बहुत घिस गई हैं नीज से, घुटनों के पास से घिसी हुई जीन्स है उसके पास, ठीक है। वैसे ही people's patience with autocratic rulers worn thin in Middle East and spiral into Arab Spring. लोगों का पेशेंस जो है तानाशाही नेताओं के साथ, रूलर्स के साथ घिस गया, वोर्न थिन हो गया, बिल्कुल कम हो गया मिडल ईस्ट के अंदर। और यही जो पेशेंस है स्पाइरल इंटू कर गया, बड़ा आकार ले गया अरब स्प्रिंग का। 2012 के करीब आई थी, पंद्रह दस बारह देशों में अरब के, है ना। तो लोगों का पेशेंस खत्म हो गया था, वो वेयर थिन हो गया था, और वो सारे के सारे लोग जो है अरब स्प्रिंग को ले आए। ये स्पाइरल इंटू हमने ऊपर ही देखा था, उसी को मैंने यूज़ किया किसी चीज़ का बड़ा आकार हो जाना। बढ़े आगे, अब ये रिसोर्सेज भी वेयर थिन हो रहे हैं, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा ओवर यूज हो रहा है। कह रहा secretary of homeland security Alejandro Mayorkas struck a grim note when he said the US was on pace to encounter more individuals on the southwest border than we have in the last 20 years. कह रहा सेक्रेटरी ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी, वहाँ का एक नेता होता है जिसको बोलते हैं ये, है ना, जिसका नाम है ये। कह रहा है इन्होंने स्ट्राइक किए ग्रिम नोट को। स्ट्राइक ए नोट का मतलब होता है अपने आप को एक खास तरीके से एक्सप्रेस करना। जब आप ग्रिम तरीके से कर रहे हैं ना, ग्रिम मतलब ग्लूमी या सैड, तो आप बहुत ही बहुत ही निराशाजनक न्यूज़ को सबको बता रहे हैं, समझ गए ना। कह रहे हैं इन सेक्रेटरी साहब ने बहुत ही डिसअपॉइंटिंग न्यूज़ सबको बताई। जब ये बताया उन्होंने, he said कि अमेरिका जो है रास्ते पे था रफ्तार में था, पेस में था कि इनकाउंटर करेगा, मिलेगा और लोगों से, इंडिविजुअल से साउथ वेस्ट बॉर्डर पे, दक्षिणी पश्चिमी सीमा पे, और किसके मुकाबले, जितना कि हम मिले हैं लास्ट 20 सालों में। तो इन्होंने ये बताया कि अगले कुछ हफ्तों में इतने बच्चे पकड़ने वाले हैं हम, इतने बच्चे आ रहे हैं अमेरिका में जितने पिछले 20 सालों में नहीं आए, ऐसा उन्होंने निराशाजनक न्यूज़ सबको बताई। समझ गए ना, तोड़ तोड़ के बता रहा हूँ देसी भाषा में। स्ट्राइक अ ग्रिम नोट का मतलब होता है एक बहुत ही अजीब सी बात, निराशाजनक सैड वाली बात बोलना, है ना, स्ट्राइक अ नोट। कह रहे complimenting complicating the entire exercise is the COVID nineteen pandemic which had made has made it impossible to take down a Trump era emergency rule that gives border agents the authority to summarily turn away most migrants other than unaccompanied minors, denying them the right to have their asylum claims heard. अच्छा सेंटेंस है, बहुत अच्छा ग्रामर रूल भी है। कह रहे कॉम्प्लिकेट करने वाला, कॉम्प्लिकेटिंग, और किसको, पूरी एक्सरसाइज को, कह रहा वो है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। तो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जो है पूरी एक्सरसाइज को कॉम्प्लिकेट कर रहा है और ज़्यादा पेचीदा बना रहा है। कह रहा है जो वो पेंडेमिक है जिसने इसको इम्पॉसिबल बना दिया है, इस चीज़ को बिल्कुल भी लाइकली नहीं बनाया है कि टेक डाउन किया जा सके, हटाया जा सके ट्रंप एरा के एक इमरजेंसी रूल को, ट्रंप के टाइम के एक बहुत ही इमरजेंसी वाले नियम को, जो दे देता है बॉर्डर के एजेंट्स को, बॉर्डर पे खड़े जवानों को वो अथॉरिटी, वो पावर कि वो समैरिली, समैरिली का मतलब है फटाफट से, कि वो फटाफट से टर्न अवे कर सकें, घुमा सकें। टर्न अवे करने का मतलब है वापस मोड़ देना, जहाँ से आए हो जिस रास्ते वापस भेज देना, कि वो फटाफट से फिर से भेज सकें ज़्यादातर माइग्रेंट्स को, मोस्ट माइग्रेंट्स को, बजाय अदर देन छोड़ करके अनअकॉम्पनीड माइनर्स, है ना। तो माइग्रेंट्स को तो भेज सकते हैं, बस छोटे बच्चों को नहीं भेज सकते जिनके माँ बाप उनके साथ में नहीं हो। अच्छा, ये इनको भेजेंगे कैसे? डिनाई करते हुए, इनको मना करते हुए उनके उस अधिकार को जो है उनके असाइलम के क्लेम्स को सुनने का, जो उनके शरण के जो दावे हैं उनको सुनने का। तो कोई आदमी अगर अमेरिका में ऐसा आए कि भाई मुझे शरण चाहिए, मेरी कंट्री मेरे पीछे पड़ी है, मैंने सही काम किया है, ऐसे आदमी का दावा भी वहाँ के बॉर्डर गार्ड्स आज की डेट में नहीं सुन सकते। समझ गए ना? सिंपल सेंटेंस है, थोड़ा ऐसे अजीब सा लिखा हुआ है। अब क्यों लिखा हुआ है मैं आपको समझा देता हूँ। ये कॉम्प्लिकेटिंग कॉम्प्लिकेटिंग जो है आपकी वर्ब है, सेंटेंस के शुरू में आई हुई है, ये कोई रूल नहीं है, राइटिंग स्टाइल होता है। जैसे a friend of mine who is a doctor is treating my uncle, एक मेरा दोस्त जो डॉक्टर है मेरे अंकल को ट्रीट कर रहा है। अगर इसी कोई कोई सिरफरा राइटर इसी सेंटेंस को लिखना चाहे अपने दूसरे अंदाज में, तो वो लिखेगा treating my uncle is a friend of mine who happens to be a doctor. अब कोई कह दे इसका क्या ग्रामर रूल है, कोई ग्रामर रूल नहीं है, राइटिंग स्टाइल है। क्या इसमें ग्रामर को हमने गलत किया? नहीं किया। तो एक ही सेंटेंस को लिखने के कई स्टाइल होते हैं। इस भाई साहब ने इस तरीके से सेकंड वाले तरीके से इस सेंटेंस को लिखा हुआ है, समझ गए ना। इसको इसने वर्ब को शुरू में लाया हुआ है, लाने का कोई रूल इसके पीछे है नहीं। आ, टेक डाउन करना, किसी चीज़ को ब्रिंग डाउन करना, हटा देना। माइग्रेंट से पहले मोस्ट लगा हुआ है, समझ गए होंगे आप। द ना लगने का मतलब है ज़्यादातर माइग्रेंट्स। डिनाई करना मतलब मना करना, प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन है। जब ये इनको वापस भेजते हैं तब इनको डिनाई भी कर देते हैं उनके अधिकार को सुनने का, है ना। अब यहाँ पे जो आपसे छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ पॉजिटिव वर्ब का है, have their asylums claims heard. ये कैसे बना समझोगे तो समझ में आएगा, ध्यान से समझना। I had a mechanic repair या repaired my car and I had my car repair repaired by mechanic. दोनों का मतलब एक ही है। मैंने एक मैकेनिक से अपनी कार रिपेयर करवाई, मैंने एक मैकेनिक से अपनी कार रिपेयर करवाई। स्ट्रक्चर कौन सी है? पॉजिटिव स्ट्रक्चर है। हैज़ लगा हुआ है, हैज़ की सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म हैड है ना, सेकंड फॉर्म है यहाँ। और उसके बाद में एक ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट के बाद में जो काम हुआ है उस काम को हमने लिखा हुआ है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के तौर पे। तो यही स्ट्रक्चर होती है मेक, गेट और हैव की। इन वर्ब आएगी, वर्ब के बाद में एक ऑब्जेक्ट आएगा और ऑब्जेक्ट के बाद में एक दूसरी वर्ब आएगी जो सब ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम करेगी। अगर ऐसा है तो हैव को आपको पहचानना है कब यहाँ पे ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बेयर इन्फिनिटिव होगा और कब होगा वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखो यहाँ पे इन दोनों में से चूज करने के लिए आपको इस ऑब्जेक्ट को देखना है। अगर मैकेनिक कार को रिपेयर करेगा, अगर मैकेनिक कार को रिपेयर करेगा तो यहाँ पर रिपेयर का काम नहीं है, रिपेयर आएगा। कार को कौन रिपेयर करेगा? मैकेनिक रिपेयर करेगा। अगर ऑब्जेक्ट इस काम को करने वाला है तो यहाँ पे आएगा वर्ब का बेयर इन्फिनिटिव। अगर इस ऑब्जेक्ट के ऊपर काम होना है, जैसे इस केस में देखो I had my car repair या रिपेयर्ड बाय अ मैकेनिक, क्या कार रिपेयर करेगी क्या खुद को? नहीं, रिपेयर तो मैकेनिक करेगा। अगर ऐसा है तो कार खुद रिपेयर हो रही है, है ना, किसी के द्वारा, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा वर्ब की थर्ड फॉर्म को। बहुत सिंपल है। अगर आपका ऑब्जेक्ट काम कर रहा हो तो बेयर इन्फिनिटिव, अगर आपके ऑब्जेक्ट के ऊपर काम हो रहा हो तो जो है वर्ब की third form. I had my car repaired by a mechanic. वैसे ही the innocent prisoner had everyone hear या हर्ड his story. जो निर्दोष प्रिजनर था उसने सबको अपनी स्टोरी सुनाई। अब देखो सबने स्टोरी सुनी, सबने स्टोरी सुनी। अगर एवरीवन ने स्टोरी सुनी तो आप यहाँ पे यूज करेंगे हियर को, बेयर इन्फिनिटिव को। भाई हमने सुनी ना, हमारे ऊपर काम थोड़े ना हुआ, हमने स्टोरी को सुना। अच्छा, काम किसके ऊपर? स्टोरी के ऊपर काम हुआ। The innocent prisoner had his story hear या हर्ड। अब स्टोरी ने कुछ नहीं सुना, स्टोरी को सुनाया गया। समझ गए मेरी बात को? अगर सुनाया गया तो यहाँ पे यूज करूंगा वर्ब की थर्ड फॉर्म हर्ड को। सिंपल फॉर्मूला है, कोई भी इसको अप्लाई कर सकता है। आपको मैंने लॉजिक बता दिया है। अब इसी लॉजिक को आपको अप्लाई करना है इस वाले सेंटेंस पे। बच्चों ने सिलेक्शन प्रोसेस में रिफॉर्म करवाया है ना, या करवाएंगे, विल हैव. आप सब लोग कोशिश करके मुझे बताएं रिफॉर्म लगाऊं या रिफॉर्म लगाऊं, अपनी अंडरस्टैंडिंग से बताना और सोच समझ के बताना, तुक्के मत मारना हवा में, ठीक है। चलो आ जाओ। अब जिन लोगों को ऐसा लगता है सर ये कॉन्सेप्ट कहाँ से सीखें सारे के सारे, मेरे भाई सारे कॉन्सेप्ट तुम्हें एसएससी बैंक के करवा चुका हूँ ग्रामर सीरीज में। ये जो तुम्हें बता रहा हूँ ना, ये है सिर्फ तुम्हारा रिवीजन। फुल फ्लेज्ड वीडियोस बनी हुई है इन पे, 30-35 वीडियोस को जा करके देख लो, पूरी ग्रामर कंप्लीट हो जाएगी। ये वीडियो आपको मिलती हैं होम पेज पे पड़ी हुई हैं चैनल के ही, कंप्लीट English Grammar, ठीक है।
सबका सब वहाँ रखा है, यहाँ पे आकर के मेरे साथ रिवीजन किया करो, नया वहाँ से सीख के आओ। कह रहा है in a sense the mounting crisis is related to a sweeping immigration reform proposal unveiled by Mr. Biden's administration a month ago, as well as smaller bills that the Democrat-controlled Congress could pass with less resistance, including measures to quicken the process for grant of legal status to agriculture worker and dreamers or undocumented immigrants who entered the US as children. लंबा सेंटेंस है पर बड़े सिंपल सेंटेंस होते हैं ये, है ना, अगर आप इनको टेक्निक से पढ़ पाओ तो। कह रहे एक तरीके से in a sense, in a sense का मतलब क्या होता है हिंदी में, एक तरीके से। हुआ क्या, कह रहे जो बढ़ता हुआ क्राइसिस है, तूफान जैसा बढ़ता हुआ क्राइसिस है, माउंटिंग क्राइसिस है, ये रिलेटेड टू है, ये संबंधित है, और किससे, उन स्वीपिंग Immigration रिफॉर्म प्रपोजल से, उस प्रपोजल से, ऑफर से जो इमिग्रेशन में सुधारों का है। और कैसा प्रपोजल है, स्वीपिंग, बहुत ही बड़े लेवल का, वाइड रेंजिंग, है ना। कह रहे वो प्रपोजल जिसको अनवेल किया गया, जिसको इंट्रोड्यूस किया गया, सबके सामने लाया गया मिस्टर बाइडन के प्रशासन के द्वारा, और एक महीना पहले। तो कह रहा है एक तरीके से देखा जाए ना, ये क्राइसिस मिस्टर बाइडन के प्रपोजल की वजह से ही पैदा हुआ है, जो एक महीना पहले बाइडन ने इंट्रोड्यूस किया था। कह रहा है साथ ही साथ, अब एक तो ये प्रपोजल है, इसके साथ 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 ही साथ छोटे छोटे बिल्स, छोटे छोटे कानून जो कि डेमोक्रेट कांग्रेस जो है, कंट्रोल करने वाली जो कांग्रेस है डेमोक्रेट पार्टी की, पास कर सकती है बिना किसी रेजिस्टेंस के, लेस रेजिस्टेंस के साथ, जिसमें शामिल है वो वाले कदम जो फटाफट कर देंगे, क्विकन कर देंगे इस प्रोसेस को, जो है देने की, ग्रांट करने की कानूनी मान्यता, लीगल स्टेटस को, एग्रीकल्चर वर्कर्स को, खेती में किसानों को, काम करने वाले वर्कर्स को, है ना। कोई बाहर की कंट्री से आए, बोले अमेरिका में कि मैं खेती करवाऊंगा, तो ऐसे लोगों को लीगल स्टेटस मिल जाएगा जल्दी। और या फिर मिलेगा ड्रीमर्स को। अब ये ड्रीमर्स कौन है? ये वो लोग हैं जो छोटे बच्चे होते हैं, अमेरिका में घुसने की कोशिश करते हैं, सोचते हैं अमेरिका में जाकर के अपनी ज़िंदगी जिएंगे, समझ गए ना। इनको बोला जाता है ड्रीमर्स, अनडॉक्यूमेंट इमिग्रेंट्स, जो बच्चे की तरह अमेरिका में घुसते हैं, समझ गए। एक बार सेंटेंस रिपीट कर देता हूँ, बड़ा ही सिंपल है। कह रहा है ये, ये जो पूरा क्राइसिस है दो ही चीज़ों का बनाया हुआ है। पहला तो अमेरिका के जो बाइडन के एडमिनिस्ट्रेशन का एक प्रपोजल स्वीपिंग Immigration रिफॉर्म का, साथ ही साथ छोटे मोटे बिल जो डेमोक्रेट के कंट्रोल वाली कांग्रेस पास कर सकती है बिना किसी दबाव के, जिसमें ऐसे मेजर्स भी शामिल हैं जो बहुत जल्दी बना देंगे उस प्रोसेस को, लीगल स्टेटस देने की एग्रीकल्चर वर्कर्स को, ड्रीमर्स को जो है वहाँ की सिटीजनशिप। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें। माउंटिंग मतलब बढ़ता हुआ, कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग, इंटेंसिफाइंग, है ना। क्राइसिस आप जानते हैं तूफान। स्वीपिंग का मतलब है ब्रॉड, बहुत ही वाइड रेंजिंग, है ना, कॉम्प्रिहेंसिव, अपने आप में बहुत बड़ा। अनवेल्ड मतलब जिसको अनवेल किया गया हो, प्रपोजल के लिए एडजेक्टिव है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, वो वाला प्रपोजल जिसको अनवेल किया गया, इंट्रोड्यूस किया गया।
क्विकन करना मतलब किसी चीज़ को जल्दी में लाना, एक्सेलरेट करना, एक्सपीडाइट करना, हेस्टन करना। uh, ये ड्रीमर्स के ऊपर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बता देता हूँ। अमेरिका में एक ड्रीमर्स एक्ट है। ड्रीमर्स एक्ट ये कहता है, अब तो बंद हो गया वो, पहले लगा हुआ था, मतलब पहले बहुत लोगों को वीज़ा मिलता था। जैसे कोई बच्चा है, उसको लगे मुझे अमेरिका में जाके जीना है, है ना, और वो अमेरिका में किसी तरह घुस भी आया, तो अमेरिका में अगर उसको पकड़ा तो जेल में नहीं डालते थे, बल्कि उसको चार पाँच छः साल का वो देते थे एक प्रोबेशन पीरियड, अगर वो पूरा कर ले तो अमेरिका का सिटीजन बन जाता था, है ना। तो वहाँ ड्रीमर्स एक्ट से ही हमने ड्रीमर्स नाम का वर्ड बना दिया, जो बच्चा अमेरिका में बसना चाहे। कह रहे there are also plans under way to redress the ills of the legal migration system, many obstacles to which were erected by Trump White House, including a controversial rule to raise mandatory minimum, minimum pay for foreign workers on the H-1B visa for skilled immigrants that is largely granted to Indian nationals. कह रहा है वहाँ वैसे भी प्लान्स हैं और कहाँ है, अंडरवे, डेवलपमेंट में है। अंडरवे का मतलब है बिल्कुल तैयार हो रहे हैं। कह रहा है इस तरह के प्लान्स भी तैयार हो रहे हैं अमेरिका में रिड्रेस करने के लिए, सोल्यूशन लाने के लिए बुरी चीज़ों का, इल्स का, और किसके इल्स, लीगल माइग्रेशन सिस्टम के, वहाँ का जो कानूनी सिस्टम है माइग्रेशन का, उसको दूर करने के प्लान्स भी हैं सिस्टम सिस्टम को सही करने के। कह रहा है जिसमें बहुत सारी ऑब्स्टेकल्स जो हैं, जिसमें बहुत सारे रोड़े जो हैं, जिसके अंदर टू विच इरेक्ट किए गए थे, खड़े किए गए थे ट्रंप के टाइम में व्हाइट हाउस के द्वारा, ट्रंप व्हाइट हाउस के द्वारा, जिसमें शामिल है एक बहुत ही विवादास्पद रूल, कंट्रोवर्शियल रूल, जो है बढ़ाने का मिनिमम पे को, मैंडेटरी मिनिमम पे को, जरूरी मिनिमम पे को, और किसके लिए, फॉरेन वर्कर्स के लिए जो इस टाइप के वीज़ा पे आते हैं। और ये वीज़ा होता है स्किल्ड इमिग्रेंट्स के लिए, कारीगरों के लिए, बाहर से आने वालों के लिए, जो कि लार्जली मोटे तौर पे दिया जाता है भारतीयों को, इंडियन नेशनल्स को। तो ट्रंप बड़ा समझदार था, उसने बोला वैसे तो यहाँ आना मना नहीं करेंगे एच वन बी वीज़ा पे, उसने बोला एच वन बी पे अब कोई आएगा ना तो इतनी सैलरी तुम्हें देनी ही देनी है। इतनी ज़्यादा सैलरी उसने बढ़ा दी, मिनिमम पे कर दी कि एच वन बी वीज़ा पे लोगों को बुलाना बंद कर दिया वहाँ की कंपनियों ने कि भाई इतनी सैलरी तुम्हें कौन देगा। तो कह रहा है ऐसे प्लान भी वहाँ चल रहे हैं ऐसे रूल्स को दूर करने के, जैसा कि ट्रंप ने बेहुदा सा रूल बनाया था ताकि इंडियंस अमेरिका में ना आ पाए। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाले वर्ड्स। रिड्रेस मत करना मतलब एड्रेस का एक दूसरा फॉर्म है, एड्रेस मतलब संबोधित करना, रिड्रेस मतलब करना बार बार संबोधित करना, है ना, किसी चीज़ का सोल्यूशन लाना। इल्स होती है बुराइयां, बैड ट्रेट्स, डिसऑर्डर्स, किसी चीज़ की खराबियां। ऑब्स्टेकल का मतलब होता है रोड़े, जब भी किसी भी चीज़ में रोड़े आप लगाएंगे, ऑब्स्टेकल टू, उसका सिनोनिम हिंड्रेंस टू और उसका सिनोनिम इंपेडिमेंट टू, तीनों का मतलब होता है रोड़े अटकाना, है ना। टू प्रेपोजिशन फिक्स है इनके बाद। इरेक्ट का मतलब होता है खड़ा करना, एस्टेब्लिश करना, वो वाले रोड़े जिसको खड़ा किया था ट्रंप ने, है ना, इरेक्ट किया था।
सिंपल है, बाकी आगे बढ़े। कह रहा similarly some analyst have estimated that the Biden administration's proposed immigration bill could potentially increase annual green card और परमानेंट रेसिडेंसी नंबर्स बाय 35%। कह रहा है इसी तरीके से कुछ एनालिस्ट जो हैं, कुछ विश्लेषक जो हैं, उन्होंने ऐसा विश्लेषण किया है, एस्टिमेट किया है, अंदाज लगाया है कि बाइडन के एडमिनिस्ट्रेशन का जो प्रपोज बिल है, इमिग्रेशन बिल, ये पोटेंशियली संभावित तौर पे बढ़ा देगा हर साल ग्रीन कार्ड और परमानेंट रेसिडेंसी के नंबर्स को पैंतीस टका से। तो ऐसा उन्होंने ये भी बताया है ना, ऐसा होने वाला है कि पैंतीस परसेंट ज़्यादातर ज़्यादा लोग जो हैं अमेरिका में ग्रीन कार्ड लेकर के हर साल घुसा करेंगे। अब इसमें देखने वाली चीज़, बाय प्रेपोजिशन का एक एक्सक्लूसिव यूज़ होता है, किसी भी चीज़ के बढ़ने या घटने को बताता है। This year salaries can increase with या बाय दस परसेंट, इस साल तनख्वाहें दस परसेंट बढ़ सकती हैं। आपकी इच्छा होगी इंक्रीज विद टेन परसेंट लगाने की, लेकिन ध्यान रखें इंक्रीज या डिक्रीज के लिए हमेशा बाय प्रेपोजिशन को यूज़ करें, समझ गए ना। वैसे ही inflation has been estimated to increase by या विद मल्टीफोल्ड, इन्फ्लेशन को एस्टिमेट किया गया है कि वो बढ़ेगा कई गुना से, मल्टीफोल्ड मतलब कई गुना। अब देखो फिर से बढ़ेगा तो मैं यूज़ करूंगा बाय प्रेपोजिशन को, घटे या बढ़े परसेंटेज में या गुना में भाग में, आप जैसे भी गणाना बढ़ाना चाहें बाय प्रेपोजिशन को ही यूज़ किया करें, ठीक है। कह रहा Mister Biden's broader omnibus immigration legislation proposal includes an 8-year pathway to citizenship for the nearly 11 million undocumented immigrants and the use of high-tech systems for border patrol enforcement. कह रहा बॉर्डर का, इसका बाइडन का जो ब्रॉडर और ओमनीबस जो है लेजिस्लेशन आया है, बाइडन का जो बहुत बड़ा ब्रॉडर और ओमनीबस मतलब होता है मल्टीपर्पज, कई तरह की चीज़ों को एक साथ सॉल्व करेगा। कह रहा ऐसा जो प्रपोजल आया है ना इमिग्रेशन लेजिस्लेशन का, इमिग्रेशन में कानून का, ये कह रहा है इंक्लूड करता है आठ साल के पैथवे को, आठ साल के रास्ते को, जो है नागरिकता का, और किसके लिए, लगभग एक करोड़ दस लाख ग्यारह मिलियन अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट्स के लिए, ऐसे इमिग्रेंट्स के लिए जिनके पास कोई कागजात नहीं है। और इसमें यूज़ भी होगा हाई टेक सिस्टम का बॉर्डर पेट्रोल इन्फोर्समेंट के लिए, बॉर्डर पे निगरानी की इन्फोर्समेंट के लिए। तो बाइडन का भी ये रूल है, जो आ गए वो आ गए, उनको आठ साल का रास्ता दूंगा मैं, अगर वहाँ टिकें वो जो मैं बोलूँ वो करें तो उनको दे दूंगा यूएस का वीज़ा या यूएस की सिटीजनशिप। और अब जो नहीं आएंगे, जो आए नहीं हैं, उनको रोकने के लिए बॉर्डर पे बहुत ज़्यादा पेट्रोल होगा, बहुत ज़्यादा जो है मॉनिटरिंग होगी use of high tech system के जरिए, ऐसा बाइडन का रूल है। अब इसमें देखने वाले वर्ड्स, ऑमनीबस मैंने आपको बता दिया, मल्टीपर्पज हो, पैथवे मतलब रास्ता, पैथ प्लस में वे से मिलकर बना है, इसका एक सिनोनिम होता है एवेन्यू। पेट्रोल और पेट्रोल ये दोनों अलग वर्ड्स हैं, ये वो होता है जो आपकी गाड़ी में डलता है, ये वो होता है जिसका मतलब होता है अनिगरानी, है ना, P A T R O, patrol मतलब निगरानी।
चलिए, कह रहे the right led by the vocal congressional Republican minority has attacked all such proposals as not being tough enough and encouraging the border surge. इतना ही पढ़ेंगे, लंबा सेंटेंस है। कह रहा है जो राइट विंग जो लोग हैं, राइट विंग का मतलब होता है देश के लिए देशभक्त लेकिन बाहर से आने वालों के लिए बहुत नफरत रखने वाले, है ना, राइट विंग पीपल। कह रहा है जो राइट विंग पीपल हैं जो कि लेड बाय हो रहे हैं बहुत ही वोकल, बहुत ही बड़बोली कांग्रेसनल रिपब्लिकन माइनॉरिटी के साथ, वहाँ की कांग्रेस में रिपब्लिकन पार्टी की छोटी सी भूमिका के साथ, माइनॉरिटी मतलब वहाँ पे दस बारह ही हैं वहाँ पे रिपब्लिकन अभी, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है। तो कह रहे जो राइट विंग है ना, जिनको, जिनकी अगुवाई इस तरह के रिपब्लिकन पार्टी के लीडर कर रहे हैं, ट्रंप की पार्टी के, कह रहे उन्होंने अटैक किया है ऐसे सभी प्रपोजल्स पे, और कैसे कि ये टफ इनफ नहीं है, ये ज़्यादा मजबूत नहीं है, और एनकरेज करते हैं बॉर्डर पे एक सर्ज को, बॉर्डर पे एक तूफान को। राइट विंग वालों ने बोला है कि बाइडन क्या कर रहे हो तुम, तुम्हारे चक्कर में अमेरिका में करोड़ों लोग आकर के घुसेंगे क्योंकि तुम्हारे मेजर्स बिल्कुल भी कम जो है टफ नहीं है। कह रहे जबकि whereas the left led by Democrats such as representatives Ilhan Omar and Alexandria Ocasio Cortez have taken on Mister Biden for not being human enough. और लेफ्ट वाले बिल्कुल उल्टा बोल रहे हैं, कह रहे जो लेफ्ट वाले हैं जो कि लिबरल विचारधारा के होते हैं, जो कि लिबर्टी में विश्वास करते हैं चाहे पूरा देश बिक जाए, है ना, इस टाइप के लोग। कह रहे ये लेफ्ट वाले हैं ना जो लीड करती है जिनको डेमोक्रेटिक पार्टी, डेमोक्रेट्स, जैसे कि ये दोनों टाइप के पर्सन, कह रहा है इन्होंने टेक ऑन किया है, इन्होंने पूरी तरीके से हमला बोल दिया है मिस्टर बाइडन पे कि वो ह्यूमन इनफ नहीं हो रहे हैं, वो सही तरीके से मानवीय बर्ताव नहीं कर रहे हैं। तो लेफ्ट वाले बोलते हैं एक करोड़ कम है और लेके आओ, राइट वाले बोलते हैं एक करोड़ क्यों ले आए, इनको कम करो, समझ गए ना। तो बाइडन बीच में फंसा हुआ है, क्या करे। अ, देखने वाले वर्ड्स देख लेना, वोकल मतलब बड़बोला, आउटस्पोकन, जो बड़ी बड़ी बातें बोले और जोर जोर से बोले, चिल्ला चिल्ला के, डरे नहीं, है ना, आउटस्पोकन या वोकल। सर्ज का मतलब होता है उठाव चढ़ाव, टेक ऑन करना, किसी पे हमला बोल देना, किसी को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करना। ह्यूमन का मतलब होता है मानवीय, ह्यूमन लाइक, काइंड इनफ। अब इसमें देखने वाला जो वर्ड है वो देख लेना, इनफ। एक छोटा सा ग्रामर कॉन्सेप्ट है, थोड़े दिन पहले करवाया भी था मैंने। इनफ एक एडजेक्टिव भी है, एक एडवर्ब भी है। अगर नाउन के आजू बाजू में आ रहा हो तो एडजेक्टिव होगा, अगर एडजेक्टिव के आजू बाजू में आ रहा हो तो एडवर्ब होगा, समझ गए। इनफ अगर नाउन के आजू बाजू में आएगा तो नाउन से पहले आएगा एडजेक्टिव बन के, और अगर एडजेक्टिव के आजू बाजू में आएगा तो एडवर्ब बन के उसके बाद में आएगा, समझ गए ना। इसकी पोजीशन को आपको ध्यान रखना है। अब इसको सेंटेंसेस के जरिए समझेंगे। We don't have enough resources या resources enough to continue the strike. हमारे पास पर्याप्त संसाधन नहीं है स्ट्राइक को आगे बढ़ाने के लिए। देखो इनफ आया है रिसोर्सेज की बाजू में, रिसोर्सेज एक नाउन है, रिसोर्सेज अगर एक नाउन है तो इनफ एक एडजेक्टिव है, अगर ये एडजेक्टिव है तो रिसोर्सेज से पहले आएगा, रिसोर्सेज इनफ गलत है।
ठीक है, अगला देखो, शी इज इनफ रिच या rich enough to buy this car in या बाय कैश। वो बड़ी रिच है या इतनी पर्याप्त रूप से अमीर है कि बाय कर सकती है इस कार को कैश के अंदर, है ना, बिना किसी लोन के इस कार को कैश में ले सकती है। अब देखो रिच एक एडजेक्टिव है, अमीर आदमी रिच है ना, रिच अगर एडजेक्टिव है तो इनफ एक एडवर्ब है, एडवर्ब है तो पहले नहीं, इनफ आएगा बाद में। तो मैं क्या लिखूंगा, शी इज रिच इनफ, समझ गए ना। अब ये कैश से पहले हमेशा इन आता है, ये मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, प्रेपोजिशन वाली वीडियो में समझाया भी था। तो बाय कैश कभी भी ना लिखें, इन कैश होता है, ठीक है। I don't have enough patience या patience enough to deal with her, मेरे पास बिल्कुल भी पेशेंस नहीं है उससे डील विद करने का। तो पेशेंस होता है एक नाउन, पेशेंस होता है एक नाउन, अगर ऐसा है तो मैं यूज़ लिखूंगा, यूज़ करूंगा इनफ पेशेंस को, पेशेंस इनफ का कोई काम नहीं है। लेकिन बट वॉज, अब आई मेरा सब्जेक्ट आगे कह रहा लेकिन but I was wise enough या enough wise to avoid a fight in public. तो मेरे पास पेशेंस तो नहीं था उससे निपटने का, लेकिन मैं इतना समझदार जरूर था कि पब्लिकली उससे फाइट ना करूं, पब्लिक में अपना तमाशा ना बनवाऊं। तो मैं क्या करूंगा, वाइज नाम के एडजेक्टिव के लिए यूज़ करूंगा, तो यहाँ पे यूज़ करूंगा वाइज इनफ को, समझ गए ना। वाइज एडजेक्टिव के बाद इनफ आएगा, तो आई वॉज वाइज इनफ, ना कि इनफ वाइज। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, कह रहा था intractable immigration conundrum that the country has wrestled with from its very inception is whether the American dream is an inclusivist vision of economic growth premised on embracing diversity and skilled immigration, or whether the Trumpian America First battle cry for nativist populism will carry the day. सबसे टेढ़ा सेंटेंस है, ध्यान से समझो। करे जो इंट्रैक्टेबल Immigration Conundrum है, ये तो मैंने समझा दिया, इमिग्रेशन की पहेली, और इंट्रैक्टेबल का मतलब है जिसको इंटरेक्ट ना कर पाए, अनमैनेजेबल हो, डिफिकल्ट हो। कह रहा है ये जो ना समझी जा सकने वाली, ना हैंडल होने वाली जो पहेली है, जिसको कंट्री रेसल विद कर, कर रहा, कर चुका है, जिससे कंट्री सामना कर चुका है, डील विद कर चुका है, और कब, इसके वेरी इंसेप्शन से, जब से अमेरिका बना है तब से लोग अमेरिका में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। कह रहा है ये जो पहेली है ना जिससे अमेरिका 200 सालों से जूझ रहा है, कह रहा है इज वो है, कॉनंड्रम वो है, वेदर हाँ कहना कि जो अमेरिकन ड्रीम है वो एक ड्रीम है इंक्लूसिविस्ट विजन वाला, एक ऐसे विचार वाला जो सबको अपने अंदर इंक्लूड करता हो, इंक्लूसिविस्ट हो, और ये विजन है इकोनॉमिक ग्रोथ की, आर्थिक ग्रोथ की, और जो प्रीमाइस्ड ऑन है, जो आधारित है, बेस्ड ऑन है, एम्ब्रेस करने में, गले लगाने में, एक्सेप्ट करने में डाइवर्सिटी को, हर टाइप के इंसान को, और स्किल्ड माइग्रेशन को, कारीगरों के माइग्रेशन को। कह रहा है क्या अमेरिकन ड्रीम ये है, वेदर क्या ये है, और या फिर अमेरिकन ड्रीम क्या है, और वेदर ये है कि जो ट्रंप के टाइम का अमेरिका फर्स्ट का बैटल क्राई था, ट्रंप ने जो अमेरिका फर्स्ट की बैटल की पुकार की थी, लड़ाई की जो पुकार की थी, क्राई की थी, और ये क्राई किसकी थी, नेटिविस्ट पॉपुलिज्म की, वहाँ के लोकल लोगों के पॉपुलिज्म की, कि हम यहाँ के लोकल, हमारा ही अमेरिका है ना, अमेरिका फर्स्ट, हम ही लोग हैं अमेरिकन। कह रहा है ये कैरी करेगी डे को, यही लास्ट में विजयी होगी।
समझ गए? तो कह रहे ये पहेली आज की नहीं है, 200 सालों की है, अमेरिका इससे जूझ रहा है और आज ये पहेली दो मुकामों पे आके खड़ी हो गई है कि अमेरिकन ड्रीम वो ड्रीम है जो सबको इंक्लूड करता है और आधारित है लोगों को इम्ब्रेस करने पे और स्किल्ड माइग्रेशन को अमेरिका में अलाउ करने के, या फिर ये अमेरिकन ड्रीम वो ड्रीम है जो ट्रंप देके गया है अमेरिका फर्स्ट का, जो एक बैटल कराई है नेटिविस्ट पॉपुलिज्म की, और यही जो आगे जाकर के कैरी द डे करेगी, इसको जीतेगी। बस यही कहना चाह रहा है इस वाली लाइन से। थोड़ा टेढ़ा सेंटेंस है पर समझा दिया मैंने आपको, है ना। वर्ड्स बड़े बड़े आए हैं। इंक्लूसिविस्ट मतलब जो इंक्लूजन करे, इम्ब्रेस करना मतलब गले लगाना, एक्सेप्ट करना, रेसल विद, डील विद एक ही बात है, फिक्स प्रपोजिशन होती है इनके बाद विद, इसलिए आती आती है, है ना। तो यहाँ पे विद के बाद में मैंने कुछ नहीं लिखा, फिर भी इसको लिखना पड़ा मुझे विद को। इंसेप्शन मतलब शुरुआत, कैरी द डे मतलब विजयी होना, बी विक्टोरियस। कह रहा what Mister Biden does in the months ahead will help answer this question. कह रहा जो मिस्टर बाइडन करेगा आने वाले महीनों में वही हेल्प करेगा आंसर करने में इस सवाल को। चलिए आ जाइए क्विज पे अपने। थोड़ा सा टेढ़ा लिखा हुआ था, जब मैं इसको बना रहा था तब मुझे इजी लगा ये, अब आपको पढ़ा रहा हूँ तो मुझे लगा कि स्ट्रक्चर थोड़ी सी समझाने में टेढ़ी है, है ना। अ, चलो, द मोस्ट या most parts of human history mark the bloody wars fought by people and nations to prove themselves the most या मोस्ट डोमिनेटिंग। ज़्यादातर हिस्से जो हैं ह्यूमन हिस्ट्री के वो मार्क करते हैं उन खून खराबे वाली जंगों को, वॉर्स को, लड़ाइयों को जो लड़ी गई थी लोगों और नेशंस के द्वारा, ताकि वो प्रूव कर पाएँ अपने आप को सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग। देखो यहाँ पे पार्ट्स एक नाउन है, इसके लिए द मोस्ट का कोई काम नहीं है, आप लिखेंगे मोस्ट पार्ट्स, है ना, ज़्यादातर पार्ट्स। और यहाँ पे जो नेशंस ने प्रूव करने की कोशिश की अपने आप को डोमिनेटिंग, सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग, डोमिनेटिंग एडजेक्टिव है, इसके लिए आप लगाएंगे द मोस्ट। सिंपल सा फॉर्मूला है, हमेशा फॉलो करें, है ना। We called a plumber and had him repair या रिपेयर द टैप। हमने एक प्लम्बर को बुलाया और उससे एक टैप को रिपेयर करवाया। अब देखो यहाँ पे हैड के बाद में ऑब्जेक्ट है हिम, रिपेयर किसने किया, इस हिम ने किया। इस प्लम्बर ने रिपेयर किया तो रिपेयर का कोई काम नहीं है, मैं यूज़ करूँगा रिपेयर को, ठीक है। हमने प्लम्बर को बुलाया और उससे एक नल को रिपेयर करवाया, बट इंस्टेड, लेकिन बजाय इसके instead we had another tap break या broken as he was inexperienced. लेकिन बजाय इसके हमारी एक दूसरी नल टूट गई क्योंकि वो बड़ा इनएक्सपीरियंस था, तो वो वाली तो बना के चला गया लेकिन एक दूसरी बाजू वाली तोड़ के चला गया, ठीक है। अब देखो we had another tap break या ब्रोकन, अब यहाँ पे अनदर टैप जो है, दूसरी जो टैप है वो टूटी है तोड़ी गई है, भाई दोनों एक ही बात है ना। टैप ने कुछ नहीं तोड़ा है, टैप खुद टूटी है, टैप के ऊपर काम हुआ है। यहाँ पे इसने रिपेयर किया था पर यहाँ पे टैप ने कुछ तोड़ा नहीं है, टैप जो है खुद टूटी है, नल टूटा है। अगर टूटा है तो ब्रेक नहीं यहाँ पे आएगा, broken. We had another tap broken as he was inexperienced.
समझ गए? चलो कह रहे the intractable, manageable, wearing thin या प्रीमाइस्ड, इन चारों में से जो भी आप लगाओगे। पेंडेमिक इज सीवियर इनफ या enough severe to push the global economy into a prolonged slow down. कह रहा है इस टाइप का जो पेंडेमिक है वो अपने आप में सीवियर इनफ है या इनफ सीवियर है कि वो दबाव धक्का दे दे वैश्विक इकोनॉमी को, कहाँ पे, एक लंबे स्लो डाउन में। अब पहले बताओ पेंडेमिक कैसी हो सकती है। वेयर थिन करने का मतलब है किसी चीज़ को घिसा देना, वेयरिंग थिन मतलब घिसाने वाली, घिसा देने वाली, मैनेजेबल मतलब जिसको मैनेज कर पाओ, इंट्रैक्टेबल मतलब जिसको मैनेज ना कर पाओ, और प्रीमाइज्ड ऑन मतलब जो आधारित हो। अब ये पेंडेमिक कुछ घिसाने वाली तो है नहीं, अगर कुछ घिसाने वाली नहीं है, मैनेजेबल भी नहीं है, आधारित भी नहीं है, तो आपका आंसर है इंट्रैक्टेबल। समझ गए ना? तो ये अजीब सी अनमैनेजेबल सी जो पेंडेमिक है, इंट्रैक्टेबल जो पेंडेमिक है, वो है सीवियर इनफ। यहाँ पे इनफ आया सीवियर नाम के एडजेक्टिव के लिए। सीवियर का मतलब होता है बहुत बुरा, वेरी बैड। तो वेरी बैड एक एडजेक्टिव, उसके लिए इनफ आएगा उस एडजेक्टिव के बाद। तो यहाँ से इनफ सीवियर को निकाल दें। जरूर से कमेंट सेक्शन में अपने, अ, स्कोर को अपडेट करें, कितने मार्क्स आपको मिले आउट ऑफ फोर। तीन क्वेश्चंस हैं, चार, तीन क्वेश्चंस में चार ब्लैंक्स हैं ना, तो आउट ऑफ फोर आपको कितने मार्क्स मिले। मुलाकात लूंगा कल की वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग आउट।